दोस्तों आज राजस्थान बर में डीजी पी साब के आदेश के बाद बिना हेलमेट वाले जो दुपईया वान चालक के उनके खिलाब कारवाई की जा रही है और इसी करम में आज बार्मेर जिला मुखेले पर भी कारवाई चल रही थी दर्मियान एक भाई साब बिना हेलमेट लगा यहां पर पहुंचे तो पुलिस ने उनको रुकवा दिया बोला कि हम कापका चलान काटेंगे तब उन भाई साब ने तुरंथ परबाव से चलान के पैसो जितने लगते थे उनी पैसों से अपने खुद के लिए हलमेट लेकर आये हैं और साब को बता दिया साब मैं हलमेट लेकर आगया हूँ अब मेरा चलान मत काटिये चललान नहीं दिया हैं, तो आप साब छोड़ोचा, तो किती रुपए दिया है आपने इलमेट गे और चलान अशनार रुपे गट़णि अपन्सो बचा लिएा आपने, समभडारिगे काम किया है वाक़े में आप देखी, बहुत ही समभारिगे काम किया है अगर आप पुलीस इतना भी आपको छूट देदेगी अगर आप हेलमेट पैन के नहीं आए हैं और तुरंद परभाव से सामने दुकान से एलमेट लाकर के पैन लेंगे तो आपका चालान नहीं कड़ेगे अपने आप में एक नया जुगाड निकाला क्या कहना चाहेंगे यह तो रुपाय था चलान पांसो साथ पाजार रूपय का हेलमेट भी आता है वह खरीदना चाहिए या फिर चलान कटवाना चाहिए आम लंग से यह अपील है कि दुपरिया वहां चलाते वर्त पूर्टी और परिवार की रक्षा के लिए हैं इसे आपके रुक्सा के लिए हैं इसे बहुत नहीं समझे और इसका आधिक बढ़ा रहे हैं सुबह से लगतार कारवाई कर रहे हैं चलान भी काट रहे हैं साथ मे पेन के ही बान चला है निचे तरू से आप देखिए कि आज बाड मेर के सहर में अलग-अलग जगों पर लगातार पुलिस द्वारा कारवाई की जा रही हैं राजस्थान डिजीपी की और से कल आदेश जारी हुआ था कि आज यानि कि 13 मैं को सुबह 9 बजे से साम को 6 बजे पुलिस ने रुकवा दिया लगातार चालान काटे जा रहे हैं तो हमारे सबी दर्शकों से एक अपईल है कि आप भी अगर घर से बाहर निकल रहे हैं तो हेलमेट लगा के निकले अन्य था पुलिस आप का चालान काटेगी किसी भी की भी आज सिपारिस नहीं चलने वाली ह पर आज आपका चालान ही कटेगा तो एक बार सभी दर्सक इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि ज्यादा ज्यादा लोगों तक जानकारी पहुंचाएं कि आज यहां पर पुलिस एक बड़ा अभियान चला रही है और जिस किसी ने हेलमेट नहीं पहना है उसका चालान काटा ज कि अर्णादा जड़ा जड़ा है और रही है तो एक जब है कि आज है कि एक बड़ा भी कि झाल झाल